Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अगर आप कोई नई Bike, Car, Scooter या दूसरी कोई भी गाड़ी खरीदने वाले हो या खरीद चुके हो और जैसे ही आपको आपकी नई गाड़ी का ओरिजिनल RC मिल जाता है तो आपको उसी वक्त कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि चेक कर लेनी चाहिए ताकि बाद में परेशानी नहीं हो। क्योंकि आपको पता ही है कि इंडिया में जो सरकारी काम है वो देर से तो होता ही है, लेकिन सरकारी काम में बहुत सारी गलतियाँ भी होती है। तो मैं आपको बता दूँ कि सबसे पहले जो चीज़ आपको चेक करनी है वो ये चेक करनी है कि जो आपका ओरिजिनल RC है वहाँ पे जो चेसिस नंबर और इंजन नंबर यहाँ पे प्रिंटेड है उसे आप आपकी गाड़ी के चेसिस के चेसिस नंबर से और इंजन में प्रिंटेड इंजन नंबर से जरूर से मैच कर ले कि कहीं कोई मिसमैचिंग तो नहीं है। अक्सर यहाँ पे मिसमैचिंग होता है, लोग गलती क्या करते हैं कि जस्ट ऊपर ऊपर से देख लेते हैं कि क्या है, उसे मैच नहीं करते हैं, तो आप ये गलती नहीं करें। दूसरी चीज आप RC में ये चेक कर ले कि जो आपका नाम है, आपके फादर या मदर का नाम है, उसका स्पेलिंग सही होना चाहिए, क्योंकि अक्सर RC में जो स्पेलिंग है उसका मिस्टेक देखने को मिलता है। और मैं आपको ये समझा दूं कि अगर आगे चलकर आप कभी भी अपनी गाड़ी को बेचते हो या नाम को ट्रांसफर करते हो और जो RC में आपका नाम है उसका स्पेलिंग में मिस्टेक होगा तो आपको बहुत परेशानी हो सकती है, तो आप स्पेलिंग भी जरूर से चेक कर ले। अब तीसरी चीज मैं आपको बता दूं कि बाकी जितने भी इंफॉर्मेशन यहां पे लिखे हुए हैं आप उसे भी वेरीफाई कर ले। मैं आपको समझाना चाहूंगा कि अगर आपके ओरिजिनल RC में कोई भी मिस्टेक होगा आप तुरंत ही देख लेते हो तो उस टाइम पे क्या होगा कि जो शोरूम वाले हैं वो इसे ठीक करा के देंगे, आपको टेंशन नहीं लेना पड़ेगा। लेकिन आगे चलकर छह महीना एक साल बाद आपको कोई भी मिस्टेक नजर आता है तो हो सकता है कि शोरूम वाले ठीक कराने से मना कर दे और उसके बाद फिर आपको RTO का चक्कर लगाना पड़ेगा। इन्हें ठीक कराने के लिए बहुत ही लेंदी प्रोसेस होता है, बहुत से लोगों को इसकी जानकारी नहीं होती है, तो आप इसे जरूर से चेक कर ले। मैं एडिशनली आपको यह भी बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि देखिए आपके टाइम पे क्या है कि इन्हें ओरिजिनल यानी RC को ओरिजिनल या बाकी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उन्हें ओरिजिनल रखना या इनका हार्ड कॉपी रखने का आप जरूरत नहीं है। आप इन्हें डिजिटली जो DigiLocker App है या जो एम परिवहन ऐप है यहाँ पर रख सकते हो। वैसे DigiLocker App में इन डॉक्यूमेंट्स को कैसे सेव करना है इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो फ्रेंड्स बात यह है कि रिसेंटली मैंने BMW G310R खरीदा था और बीच में लॉकडाउन होने की वजह से RTO का काम नहीं हो रहा था और जो हमारा RC वगैरह वो नहीं बन रहा था, तो फाइनली मुझे RC मिल गया है और सारी चीज़ें मैंने चेक किया, मैंने मिला लिया है। तो मुझे लगा कि बहुत से लोगों को जानकारी नहीं होता तो मैं इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूं। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.